Madhya Pradesh के खरगोन में किसान कपास की कम पैदावार से हुए नुकसान की मार झेल चुके हैं। अब किसान रबी की फसलों को लेकर चिंतित हैं। कपास में हुए नुकसान की भरपाई के लिए लोगों ने गेहूं और चना की बुआई की है, लेकिन बीमारियों ने इन फसलों को भी अपनी चपेट में ले रखा है। किसान फसलों को बीमारियों से बचाने के लिए तरह तरह के जतन कर रहे हैं, बावजूद इसके सफलता हाथ नहीं लग रही। बता दें कि गेहूं और चना रबी की मुख्य दो फसलें हैं। खरगोन में गेहूं का रकबा लगभग दो लाख से भी ज़्यादा हेक्टेयर का है, जबकि चना का रकबा एक लाख तीस हजार हेक्टेयर के करीब है। हालांकि कृषि विभाग और वैज्ञानिकों के दल ने किसानों के खेतों में फसलों का अवलोकन किया है। किसान नरेंद्र रंधावा ने कहा कि पाँच बीघा में गेहूं बुआई की है, फसल में दाने काले पड़ गए हैं, इल्लियां फसलों को चट कर रही है, दवाइयां छिड़क रहे हैं, लेकिन फायदा नहीं मिल रहा। वहीं कृषि उप संचालक एम एल चौहान ने कहा है कि गेहूं और चने की फसलों का निरीक्षण किया है। कुछ कुछ किस्मों में ग्लूम ब्लांच नामक रोग देखा गया है। हालांकि पूरी फसल पर रोग का असर नहीं है, कुछ खेतों में असर जरूर है। वहीं आंचलिक कृषि अनुसंधान केंद्र खरगोन के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर योगेंद्र जैन ने कहा कि तापमान में गिरावट और नमी अधिक होने से फसलों पर रोग का संक्रमण हवा के द्वारा फैलता है। इसकी रोकथाम के लिए प्रीपोकोनाजोल दवा का 15 एम एल प्रति पंप के अनुसार घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। गेहूं में इल्लियों के लिए इमोमेक्टिव बेंजोइट पाँच प्रतिशत का आठ से दस ग्राम प्रति पंप के अनुसार घोल बनाकर किसान छिड़केंगे तो फायदा निश्चित मिलेगा।
भोराट की वजह से तो ये लाल पीले हो रहे, अपने आप काले पड़ रहे दाने उनके अंदर, न कीड़े लग रहे, इल्लियाँ इल्लियाँ हो रही बारीक।
इल्लियाँ लग रही है।
हाँ, ये मावठे की वजह से बदल होते नहीं, उस कारण हो रहा।
हाँ, तो जैसे बचाने के लिए तो फिर काफ़ी जतन करने पड़ रहे होंगे, दवाई छिड़कनी पड़ रही होगी।
गेहूं में तो दवाई वो इल्लियाँ पड़ती तो कहीं काम ही नहीं करते, वो तो बचपन से रहते नहीं जब काम करते एकदम से, इसमें कहीं नहीं, वो दवाई भी काम नहीं करती इसमें।
तो मतलब फिर फसल का पूरा नुकसान
वैसे ही कहीं नहीं होता। हाँ, खराबी होएगी वो।
अच्छा।
दाने भी काले पड़ जाते सब।
हाँ।
ये खराब हो गई, इसमें अपन दवा भी छिड़केंगे कि नहीं तो कहीं काम थोड़ी देगी, ये तो मर गया अब।
हाँ। अच्छा, मतलब एक बार अगर इसमें बीमारी लग गई तो फिर कोई मतलब नहीं है, है ना?
दवाई नहीं काम करेगी, दवाई नहीं काम करेगी अब।
कब से कर रहे हो खेती?
मैं यार तो बचपन से शुरू से ही कर रहे हमारे जब से।
कितने कितने एरिया में अपने गेहूँ लगाया है?
हमारे गेहूँ लगे हैं मान के चल के पाँच एक बीघा में लगा है।
पाँच एक बीघा में लगा।
हाँ, ये है यहाँ से, ये यहाँ से वहाँ तक अपना ही है।
हाँ।
मक्का, ये मक्का भी अपने जी।
क्या नाम लिखते हो?
नरेंद्र रंधावा।
Local 18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।